आपको बता दें पूरा मामला दिन बुदवार को बांदा की जिलास्पताल के सामने का है जहां बांदा की देहाद कोटवाली छेतरंतरगत छनेहरा गाउं में कच्ची दीवार अचानक से भरभरा कर गिर गई जिसमें व्रध दब कर गंभी रूप से घायल हो गया जिसको घा जहां इलाज के दौरान व्रध की मौत हो गए मौत की खबर सुनकर परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है वहीं म्रतक के परिजन बिना पोस्ट माटम कराई ही म्रतक के शव को घर ले गए साथी जानकारी के अनुसार म्रतक व्रध मुस्ताक खान पुत्र इलाही खान चनहरा गाओं की रहने वाली बताय जा रहे हैं। क्या है पुर्ण मामना एक ब्रद यहां मुस्ताक खान लाएगा है असी साल के हैं चनेरा लालपुर से लाएगा है कि इनका कहना है कि दीवान गिर गई है कि काम करते हुए इसे यह सीरिय सवस्तम भर्दी कराया गा है सौक में थे और इलाज के दोरान मिक्ति ब्रदी तो जम आयर मेंने का भी घंदि के देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर